जय हिंद दोस्तों, ताई दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे 16 फरवरी के लिए गणित में सांख्यिकी का माध्य, माध्यिका, बहुलक, परिसर और वर्ग चिन्ह। दोस्तों अगर आप भी 16 फरवरी को ध्यान दीजिएगा, अगर आप भी 16 फरवरी को गणित का पेपर देने वाले हैं, फाइनल पेपर, ठीक है, और जो स्टूडेंट अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े हैं गणित में, यहां से आप 5 से 7 नंबर ले जाइएगा, ठीक है। और ये 5 से 7 नंबर जो है ना, हर साल बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। अभी तक जितना भी एग्जाम हुआ है, पूरे एग्जाम का टाइप जो है वो सारा टाइप हम करवा रहे हैं। ये हमारा दूसरा वीडियो है, इससे पहले भी एक हम वीडियो बनाए थे सांख्यिकी का, जिसमें माध्य, माध्यिका, बहुलक, परिसर और वर्ग चिन्ह बताए थे। एक ही वीडियो में सारा टाइप कंप्लीट करना संभव नहीं था, इसलिए हम आपको बोल दिए थे उसी वीडियो में कि इसका जो है कम से कम 3 या 4 वीडियो आपको देखने को मिलेगा। अगर ये तीनों चारों वीडियो देख लेते हैं, इसमें क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। इसमें जो है ना, जितना भी क्वेश्चन लेकर आएंगे इसमें सब अलग अलग टाइप का क्वेश्चन होगा, और इतना टाइप अगर कर लीजिएगा तो इससे बाहर आपसे एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, और 5 से 7 नंबर जो है ना ये आपको मिल जाएगा। और दोस्तों ये 5 से 7 नंबर जो है ना, ये काफी बड़ा नंबर होता है, ठीक है, एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम में आपको पता है एक नंबर से स्टूडेंट फर्स्ट डिवीजन छूट जाता है और एक नंबर से फेल भी हो जाता है। तो इसलिए हम आपको कह रहे हैं ये टॉपिक काफी आसान टॉपिक है, और ये टॉपिक जो है ना एक बार हम आपको समझा देते हैं, फिर आप लोग कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। सांख्यिकी से पूछा जाता है, एक एक क्वेश्चन लेकर आए हैं, सारा क्वेश्चन एक बार समझ लीजिए। 16 फरवरी ध्यान रखिएगा दोस्तों, एग्जाम हॉल में जाने से पहले, 16 फरवरी से पहले ये सारा चीज जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन की ओर, और एक एक जितना भी इसमें टाइप लिखा गया है, माध्य, माध्यिका, बहुलक, परिसर, वर्ग चिन्ह, सारा टाइप हम आपको करवाने वाले हैं, ठीक है। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन पर। दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव में देखने को मिलेगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में हर हाल में देखिएगा ये 5 टाइप का क्वेश्चन रहेगा, माध्य, माध्यिका, बहुलक, परिसर और वर्ग चिन्ह, लगातार आपको ये देखने को मिलेगा, और यहां से आप 5 से 7 नंबर तक ले सकते हैं। आइए क्वेश्चन को समझते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि 6, 8, 9 एक्स एवं 13 का माध्य क्या है, 10 है, तो एक्स का मान क्या होगा आपसे पूछ रहा है, ठीक है। देखिए दोस्तों, माध्य बराबर क्या होता है, सबसे पहले हम आपको समझाते हैं। माध्य बराबर होता है जो भी आंकड़ा दिया गया है उसका योग, तो 6 प्लस आठ प्लस नौ प्लस एक्स प्लस तेरह, ठीक है, बटा भाग कितना से देना है आपको, गिनना है टोटल संख्या कितनी है, 1 2 3 4 5, एक्स को भी शामिल करना है, आपका हो गया 5, ठीक है। अब देखिए माध्य भी आपको दे दिया है कितना है, 10 है, तो आपका हो जाएगा 10 बराबर, अब जोड़ लीजिए आठ छह कितना होता है 14, ठीक है, आठ छह कितना चौदह, चौदह तेरह कितना हो गया आपका सत्ताईस, और सत्ताईस और नौ कितना हो जाएगा सत्ताईस और तीन तीस, तीस अथवा छत्तीस, ठीक है, ये आपका हो गया छत्तीस प्लस एक्स और बट्टे पांच। आप लोग काउंट कर लीजिएगा, गिन लीजिएगा, सही है।
यहाँ बटा में कुछ नहीं तो एक क्रॉस गुना कर लीजिए। क्रॉस गुना करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ से क्या आ जाएगा, ठीक है? यहाँ से आपका आ जाएगा छत्तीस प्लस एक्स, छत्तीस प्लस एक्स बराबर दस पच्चे पचास, ठीक है, पचास हो गया। अगर x बराबर निकालें तो पचास, ये प्लस में छत्तीस है, इधर आ जाएगा माइनस में, तो यहाँ से हो जाएगा कितना, चौदह, कितना हो जाएगा चौदह, ठीक है, चौदह, ये x बराबर निकल गया और ये आपका आंसर हो गया। एक नंबर आप यहाँ से जोड़ लीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन हर साल पूछा ही जाता है, ठीक है। चलिए हम बताए हैं ना, सारा टाइप का क्वेश्चन इसमें करवा देंगे, आप लोग घबराइए नहीं, ठीक है। पूरा वीडियो को देख लीजिए, अगर एग्जाम में एक भी नंबर छूट जाए तो फिर आप हमको कमेंट करके कहिएगा, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक ना। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, पंद्रह छह सोलह आठ बाईस इक्कीस नौ अठारह पच्चीस की माध्यिका निकालें। दोस्तों माध्यिका क्या होता है? माध्यिका का मतलब है सबसे पहले जो भी आंकड़ा दिया गया है इसको बढ़ते क्रम में आप लिख लें। बढ़ते क्रम का मतलब क्या होता है, छोटा से बड़ा। तो पहले देखिए इसमें सबसे छोटा क्या है, तो सबसे छोटा है इसमें आपका सिक्स, तो आप लिख लीजिए सिक्स। उसके बाद इससे बड़ा क्या है, तो इससे बड़ा है एट, नहीं तो आप लिखिए आठ। इससे बड़ा क्या है नौ, इससे बड़ा क्या है नौ के बाद क्या है, नौ के बाद क्या है पंद्रह, नौ के बाद आप देख सकते हैं पंद्रह है, फिर क्या है सोलह है, फिर क्या है तो सोलह के बाद देखिए सत्रह नहीं है, अठारह है, ठीक है, अठारह के बाद उन्नीस नहीं है, बीस नहीं है, इक्कीस है, फिर क्या है बाईस है, हो गया बाईस के बाद क्या है आपका पच्चीस है, बाईस के बाद क्या है पच्चीस है, लिख दिए हैं। ये हो गया आपका बढ़ते क्रम में, ठीक है। बढ़ते क्रम में जब आप लिख लेते हैं तो आपको गिनना है टोटल संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ संख्या है ना। तो जैसे नौ संख्या है तो आपको दायां से बायां से बराबर बराबर काटना है, ठीक है। आप क्या करिएगा तो देखिए चार चार काटेंगे तो चार चार आठ हो जाएगा, ठीक है। एक दो तीन चार, चार इधर से काट दीजिए, एक दो तीन चार, चार इधर से काट दीजिए, कट गया। जो बीच वाली संख्या होती है ना, यही आपका माध्यिका होती है, ठीक है। तो आपका माध्यिका कितना हो गया, आपका माध्यिका कितना हो गया सोलह, और ये आपका आंसर हो गया। माध्यिका हमेशा दोस्तों इसी तरह से निकलेगा अगर इस तरह से आंकड़ा दिया गया है तो, ठीक है ना। चलिए आइए अगला समझिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है कि तेईस, पंद्रह, पच्चीस, चालीस, सत्ताईस, पच्चीस, बाईस, पच्चीस, बीस का बहुलक। देखिए दोस्तों बहुलक नाम से स्पष्ट है, जो संख्या सबसे अधिक बार हो यानी बहुत बार हो, ठीक है। देखिए आपको देखने से पता नहीं चल रहा है, पच्चीस देखिए एक बार, दो बार, तीन बार, तीन बार है। उसके बाद देखिए और कोई संख्या है जो तीन बार से अधिक है, तो कहीं ना कहीं इसमें नजर नहीं आ रहा है, आप लोग अच्छा से देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहां पर जो आपका बहुलक हो जाएगा, ठीक है, मेरे हिसाब से तो लगभग यही है। पच्चीस जो है ना, देखिए एक बार, दो बार, तीन बार। उसके बाद ऐसी कोई संख्या नहीं है जो तीन बार से अधिक है, तो जो संख्या सबसे अधिक बार रहती है वही आपका क्या होता है, बहुलक होता है। एक नंबर आप यहां से ऐड कर लीजिए, बहुलक भी आपका खत्म हो गया, ठीक है। आइए भूलिएगा नहीं दोस्तों, 16 फरवरी से पहले ये सारा क्वेश्चन बना के ही एग्जाम हॉल में जाना है, नहीं तो आप पांच से सात नंबर जो है ना छोड़कर आइएगा। अगर पांच से सात नंबर लेना है तो एग्जाम हॉल में जाने से पहले ये सारा क्वेश्चन घोल कर पी जाएं, ये आना तय है। चार नंबर क्वेश्चन है, आंकड़े बारह पच्चीस पंद्रह अठारह सत्रह बीस छह ग्यारह सोलह तीस बीस बत्तीस का परिसर क्या होगा। लीजिए दोस्तों, इसी को कभी कभी हम रेंज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, इंग्लिश में जो है ना रेंज होता है, लेकिन ये हिंदी में लिख देता है कि इतना का रेंज क्या होगा। दोस्तों ये तो सबसे ज्यादा आसान है। आपका परिसर बराबर जो होता है, ध्यान दीजिएगा, आपका परिसर बराबर होता है सबसे बड़ी संख्या, यानी कि बड़ी संख्या, ठीक है, बड़ी संख्या माइनस छोटी संख्या, माइनस छोटी संख्या, ठीक है। लीजिए आपका हो गया। इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन है पहले ये देखिए। तो यहां पर देखने के बाद आपको पता चल रहा है कि सबसे बड़ी संख्या जो है आपका बत्तीस है, तो आप यहां पर लिख दीजिए बत्तीस माइनस सबसे छोटी संख्या। तो सबसे छोटी संख्या आप देखिए इसमें क्या है, क्या है, क्या है, तो सिक्स है, तो आप सिक्स माइनस कर दीजिए। अब बत्तीस में से सिक्स को माइनस करिएगा क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, बारह में से छह गया छह, और ये आपका क्या हो जाएगा दो, यानी कि छब्बीस, छब्बीस आपका परिसर हो गया, ठीक है, छब्बीस आपका क्या हो गया, परिसर हो गया। और इस तरह से आपका एक नंबर और ऐड हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चार कंप्लीट हो गया। आइए अब क्वेश्चन नंबर पांच को समझते हैं। दोस्तों अब आपके सामने है question number five. Question number five में समझिएगा, कह रहा है वर्ग अंतराल 130 से 150 का वर्ग चिन्ह क्या होगा। दोस्तों वर्ग चिन्ह काफी आसान होता है, कहिएगा कैसे, कुछ नहीं करना है, ये जो आंकड़ा दिया गया है इसको जोड़ लीजिए, 130 प्लस 150, और हमेशा आपको दो से भाग देना है, किससे, दो से भाग देना है, ठीक है। तो ये आपका हो गया कितना, 280, 280 में दो से भाग दीजिए, दो से काटेंगे चौदह दूना अट्ठाईस होता है, 140 आपका वर्ग चिन्ह हो गया। लीजिए हो गया। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। एक नंबर आपका ए और एड हो गया इसमें, ठीक ना। अब देखिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सिक्स, कह रहा है यदि किसी बारंबारता सारणी का माध्य सत्ताईस है एवं माध्यिका तैंतीस है तो बहुलक क्या होगा, ठीक है। देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको हम बता दें एक फॉर्मूला आता है, ठीक है, बहुलक बराबर क्या आता है, बहुलक बराबर ये आता है थ्री माध्यिका, ठीक है, थ्री माध्यिका, ध्यान दीजिएगा, थ्री माध्यिका माइनस टू माध्य, टू माध्य। अब ध्यान दीजिए थ्री गुना माध्यिका कितना है तैतीस, तो तैतीस लिख दीजिए माइनस टू गुना माध्य कितना है सत्ताईस, हो गया। अब यहां पर सॉल्व कर लीजिए, देखिए तो बहुलक आपका क्या हो जाएगा, बहुलक आपका क्या हो जाएगा? क्योंकि ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो आपको रफ कॉपी में आपको ये सारा काम कर लेना है, ठीक है ना। देखिए यहाँ हो जाएगा तैतीस या कितना हो जाएगा, निन्यानवे माइनस सात दूना चौदह, दो दूनी चार, एक पांच, यानी सत्ताईस दूना चौवन होता है, माइनस कर लीजिए। नौ में से चार गया पांच और नौ में से पांच गया चार, यानी बहुलक कितना निकल गया दोस्तों, पैंतालीस। पैंतालीस आपका हो गया। ये भी टाइप आपका कंप्लीट हो गया। अब आइए अगला टाइप देखिए, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन है। इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा जो है केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है। और ये क्वेश्चन काफी वीवीआई है, हर शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पूछ रहा है केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, आपको याद रखना है ये मानक विचलन जो है ना दोस्तों, ये आपका केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है ना दोस्तों। इसमें देखिए ऑप्शन में आपको माध्य दिया रहेगा, माध्यक दिया रहेगा, बहुलक दिया रहेगा, मानक विचलन दिया रहेगा। आप किसको टिक करिएगा, मानक विचलन को। ये मानक विचलन जो है ना, मानक विचलन ये केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। आइए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। अगला टाइप क्या है समझिएगा। कह रहा है प्रेक्षण चौदह पंद्रह तेरह सोलह चौदह पंद्रह सत्रह तेरह पंद्रह का बहुलक। लीजिए फिर से बहुलक आ गया। हम आपको बताए थे कि बहुलक किसको कहते हैं, कैसे निकालते हैं, जो संख्या सबसे अधिक बार हो, जो संख्या सबसे अधिक बार हो। तो पहले इसमें देखिए पंद्रह एक बार, ये देखने से ही आपको जो है ना स्पष्ट हो जाएगा। पंद्रह एक बार, दो बार, तीन बार। अब देखिए ऐसी और कोई संख्या है जो तीन बार से अधिक है, नहीं है ना, तो नहीं है तो आपका जो बहुलक हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, आपका जो बहुलक हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। और ऑप्शन में देखिएगा पंद्रह कहाँ है, टिक कर दीजिएगा, आपका एक नंबर यहां से बन गया, ठीक है। आ जाइए, आ जाइए, आराम से समझिए। सात नंबर तो लेकर जाइए यहाँ से, ठीक है, फ्री में नहीं भेजाएंगे आपको, सात नंबर देकर जाएंगे, अगर यहाँ से लेकर जाइएगा, ठीक है, और हम आपको सात नंबर दिलवाएंगे। अगला टाइप समझिए, कह रहा है प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा। ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। देखिए कह रहा है प्रथम पांच प्राकृत संख्या, गिनती की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं, ये आप लोग बच्चे में पढ़े होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, माध्य निकालना है। और कितनी संख्या कह रहा है, पांच संख्या, ठीक है। तो एक दो तीन चार पांच, माध्य का मतलब है कि जो भी संख्या उसको जोड़ देना है और जितनी संख्या है उतना से भाग दे देना है। एक दो तीन चार पांच संख्या है, पांच से भाग दे दीजिए। प्राकृत संख्या बोला है तो गिनती की संख्या को लिखेंगे, एक दो तीन चार पांच हो गया, ठीक है। देखिए पांच चार नौ दस, दस दो बारह, तीन पंद्रह, पंद्रह में पांच से भाग दे दीजिए, आपका माध्य निकल गया तीन। लीजिए यहां से आपका तीन आंसर हो गया, एक नंबर आपका फिर से यहां से कंप्लीट हो गया, ठीक ना।
क्लियर है ना दोस्तों? हम कह रहे हैं ना, ईमानदारी से अगर ये सारा क्वेश्चन करके जाते हैं ना तो इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, ये मेरा गारंटी है, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देख लीजिए, प्रेक्षण आप देखिएगा किसी वर्ष का जो है ना पेपर निकाल कर देखिएगा कि क्वेश्चन आता है या नहीं, फिर आप लोग एक बार पढ़कर जाइएगा, ठीक है। देखिए क्या रहा है कि प्रेक्षण आठ बारह सात चौदह छह तेरह पंद्रह का माध्यक क्या होगा। माध्यक मतलब माध्यिका, ठीक है। दोस्तों बताए थे माध्यिका कैसे निकालते हैं, पहले जो भी आंकड़ा दिया गया है इसको पहले हम बढ़ते क्रम में लिखते हैं। बढ़ते क्रम मतलब छोटा से बड़ा, तो सबसे छोटा इसमें क्या है सिक्स, सिक्स, उससे बड़ा क्या है सेवन, उससे बड़ा क्या है एट, नाइन नहीं है यानी दस, दस है, ग्यारह बारह, बारह है, बारह लिख दीजिए, तेरह, तेरह भी है, उसके बाद चौदह, चौदह भी है, उसके बाद पंद्रह, पंद्रह भी है। अब आपको क्या करना है, गिन लेना है। टोटल कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पांच छह सात संख्या है। तीन संख्या इधर से काट कर हटा दीजिए, कोई मतलब नहीं। तीन संख्या इधर से काट कर हटा दीजिए, कोई मतलब नहीं। बीच वाली संख्या से मतलब है। तो आपका माध्यक जो हो गया दोस्तों, आपका माध्यक हो गया कितना, बारह, आपका आंसर हो गया। एक नंबर आप यहां से और ऐड कर लीजिए। तो दोस्तों यहां से आज हम फिर से आपको दस क्वेश्चन कंप्लीट करा दिए हैं, ठीक है। और इसमें जो है ना आगे का जो भी टाइप बच गया है वो हम आपको अगले वीडियो में करा देंगे। और एग्जाम से पहले 16 फरवरी याद रखिएगा दोस्तों, 16 फरवरी से पहले ये सारा टाइप जरूर करके जाइएगा। पांच से सात नंबर का सवाल है, ठीक है। पांच से सात नंबर मतलब ये तो श्योर है कि आएगा ही आएगा, तो इसको छोड़कर नहीं आना है। अब आपको मान लीजिए क्वेश्चन अगर दे दिया जाए, हम कह दे कि ये क्वेश्चन है और यहाँ से क्वेश्चन आएगा सोलह फरवरी को, तो क्या आप देखकर नहीं जाइएगा? नहीं देखकर जाइएगा तो आपसे बड़ा गधा इस दुनिया में कोई नहीं होगा, ठीक है। तो आप पांच से सात नंबर लेने के लिए तैयार हो जाइए। उम्मीद करते हैं कि आप लोग जरूर समझ गए होंगे। जितना भी क्वेश्चन बताएं एक बार आप लोग खुद से रिवीजन कर लें, ठीक ना, क्योंकि सारा क्वेश्चन हम सॉल्व करके बताए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा और समझ में आ गया है। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे का जो भी वीडियो है इसी तरह से आपके पास पहुंचता रहे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।